अर्जेंटीना के विंसेंट लोपेश शहर में ये कुट्ता इंदीनों हीरो बन चुका है चारतरफ लोग इसका गुणगान कर रहे हैं इसका कारण है उसकी समझदारी जी हाँ इस कुट्टे की समझदारी ने एक मासूम को नई जिन्दगी दी है इस कुट्टे का नाम है ओरेजोन जो लोगों के पीछ काफी पॉपुलर है और अपने मालिक के साथ उसी इलाके में रहता है लेकिन इन दिनों अपने कारणामे की वजह से पूरे अर्जेंटीना में हेडलाइन्स बना हुआ है दरसल हाल ही में एक दिन उसका मालिक जब घर लोटा तो ओरेजोन काफी अपसेट दिख रहा था दरसल उसके पडोसी का कहना था कि घर के बगल में रखे एक थैले को वो बार बार सूंग रहा था और भोग भी रहा था वो ठंड की रात थी जब हम उस थैले को देखने पहुँचे उसके मालिक का कहना था कि पहले हमें लगा कि कोई पूरा कच्रा रखा गया होगा लेकिन ओरेजन बार बार उस थेले को सुंखे जा रहा था और भोग भी रहा था आखिरकार हमने उस प्लास्टिक की थेले को खोल कर देखा तो उसके अंदर एक मासून बच्चा था जिसे देख कर लग रहा था कि वो अब जिन्दा नहीं है इतना ही नहीं ऐसा लग रहा था कि उसका जन्म कुछ दिन पहले हुआ हो और पूरी तरह से कुछ पोशन का शिकार हो गया हो हालांकि जब उसे बाहर निकाला गया तो उसकी सांसे चल रही थी मामले की सूचना पुलीस को दी गई जिसके बाद उस बच्चे को अस्पताल में भूती कराया गया कुछ देर अब्जर्वेशन करने के बाद डॉक्टर्स ने बताया कि बच्चा बल्कू ठीक है फिल्हाल पुलीस बच्चे के परिवार वालों के तलाश में चूटी हुई है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि आखिर क्यों उसके साथ ऐसा सलूप किया गया ये थी ASD News की रिपोर्ट